होली का समय था और मनोज के पास एक भी पैसा नहीं था। मनोज की बेटी राधा कब से जिद कर रही थी। पिताजी, इस साल हम अच्छे से होली मनाएँगे ना? आप गुलाल लाओगे ना?
हाँ बेटी, मैं गुलाल लाऊँगा, मैं वादा करता हूँ।
लेकिन मनोज को काम से निकाल दिया गया था। उसकी पत्नी शीतल गाँव में लोगों के घरों में काम करती थी और उन्हीं में से एक घर था बिरजू सेठ का। गाँव में बिरजू सेठ शिव भक्त बिरजू के नाम से मशहूर था। उसके पास बहुत पैसे थे। बिरजू सेठ बड़े धूमधाम से हर साल होली मनाता था। इस साल भी वो होली की तैयारी में लगा हुआ था।
ऐ शीतल, अच्छे से काम कर। इस साल होली की तैयारी में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए।
काम कर रही हूँ सेठ, लेकिन थोड़ी पगार बढ़ा देते तो अच्छा होता। घर में खाना नहीं है, बच्ची के लिए होली में गुलाल भी तो खरीदना है।
<laughs> तू गरीब है गरीब, गुलाल खरीदने का सपना छोड़ और काम पे ध्यान दे। वैसे ही तेरे पति ने जो उधार लिया था वो उसने चुकाया नहीं अभी तक।
चुका देंगे मालिक, बस थोड़ा वक्त और दे दीजिए।
कितना वक्त चाहिए तुझे हाँ? तुझ जैसे गंदे नाली के कीड़ों को तो पीस के मार देना चाहिए।
ये बोल के बिरजू सेठ अपने शिव मंदिर में शिव जी की आराधना करने चले गए। वो हर साल होली के दिन बड़े धूमधाम से शिव जी की पूजा करते हैं। उधर शीतल रोते हुए घर गई और अपने पति को सब कुछ बताया। मालिक ने पगार बढ़ाना तो छोड़ो, पगार दिया ही नहीं। बोला, पहले का हिसाब चुकता करो। ये बोलकर वो शिवजी के मंदिर में चले गए। <laughs> ये सुनकर मनोज भी हताश हो गया।
गरीब के पेट में लात मार के शिव जी का पूजा करना चाहते हैं। हे शिव जी, क्या आप ये सब देख नहीं रहे हो? क्या यही आपका न्याय है?
मनोज और शीतल की बेटी राधा रोते हुए आई। माँ, <laughs> मुझे भूख लगी है, <laughs> खाना दो ना। <laughs> घर में कुछ भी नहीं है बेटी, कैसे तुझे खिलाऊं, कैसे खिलाऊं? <laughs> तीनों एक साथ एक दूसरे को पकड़कर रोते रहे। उधर स्वर्ग में शिवजी की आँख खुल गई। उन्होंने अपने परिवार को बुला लिया। देवी पार्वती, गणेश, कार्तिकेय, माता लक्ष्मी आ गए। पतिदेव, आपने इस वक्त हमें यहाँ क्यों बुलाया?
हे पार्वती, मुझे लगता है कि इस साल होली में हमें धरती लोक में जाना चाहिए। वहाँ पापों का विनाश करना चाहिए।
हाँ पिताश्री, आपने सही कहा, मैं भी वही सोच रहा था।
ठीक है, कल होली है। कल सुबह सुबह हम सब धरती लोक पर जाएँगे।
उधर धरती लोक में बिरजू शिवजी से प्रार्थना कर रहा था।
हे शिव जी, मुझे और पैसा दीजिए, और पैसा चाहिए मुझे। जितना ज़्यादा पैसा होगा उतना बड़ा मंदिर होगा। <laughs> और पैसा दीजिए भगवान। <laughs>
इसी तरह वह दिन निकल गया। होली का दिन आ गया। सब लोग रंगीन गुलाल लेकर होली मनाने में व्यस्त हो गए। बेचारी राधा बस देखती रही। उधर शीतल को सुबह सुबह बिरजू के घर जाना था। शीतल के साथ मनोज भी आ गया और राधा को भी वो लोग साथ ले गए। मैं आ गई हूँ मालिक, बताइए क्या काम करना है?
अभी कुछ ही देर में मेरे घर में मेहमान आ जाएँगे। उनके लिए खाना बनाना। जा, खाना बना।
मालिक, आपको कुछ कहना था।
पैसा लाया क्या?
नहीं मालिक, पैसे तो नहीं है, मैं कुछ और पैसे उधार लेने आया हूँ।
हलवा है क्या? गरीब भिखारी कहीं के शर्म लिहाज नाम की कोई चीज़ नहीं है। फिर से पैसे मांगने आ गया मुँह उठाकर।
मेरे लिए नहीं मालिक, मेरी बेटी के लिए उसे होली मनाना है।
शौक तो देखो भिखारी का। जब तक मेरे पैसे नहीं मिल जाते, मैं तुम लोगों को नहीं छोड़ूँगा। तेरी बेटी को बाँध कर रखूँगा।
शीतल ने रोते हुए बिरजू के पैर पकड़ लिए। मालिक मालिक, हम मर जाएँगे मालिक, ऐसा मत कीजिए, मेरी बेटी नादान है।
छोड़ मुझे, गरीब कहीं के होली के दिन मुझे छू कर गंदा कर दिया। छोड़।
ये बोलकर बिरजू ने शीतल को एक लात मारी। शीतल फिसल गई और उसका सर टकरा गया। उसके सर से खून निकलने लगा और शीतल का देहांत हो गया।
शीतल शीतल क्या हुआ तुम्हें? बात करो शीतल।
माँ माँ क्या हुआ माँ? क्या हुआ माँ? माँ। शीतल को पकड़कर दोनों रोने लगे। तभी बिरजू ने दोनों को पकड़कर कहा।
मर गई वो। अब रो के क्या फ़ायदा? अब तुम दोनों मेरे मेहमानों के लिए खाना बनाओ।
उस हालत में बिरजू उन दोनों से खाना बनवाने लगा। उसके दिल में कोई दया नहीं थी। कुछ ही देर में मेहमान आ गए। भूखे पेट मनोज और राधा मेहमानों को खाना परोसने लगे और फिर काम खत्म करके वो शीतल की डेड बॉडी लेकर घर चले गए। लेकिन उनके पास शीतल के अंतिम संस्कार के भी पैसे नहीं थे, इसीलिए वो दोनों भीख मांगने लग गए। उधर स्वर्ग में शिवजी के सामने नारद प्रकट हुए।
नारायण नारायण, हे देवादिदेव, आज आप सब धरती लोक पे जाने वाले हैं क्या? हाँ नारद, परंतु तुम यहाँ क्यों आए हो? मैं भी आप लोगों के साथ जाना चाहता हूँ महादेव। वाह, ये तो खुशखबरी है। चलो नारद, सभी मिलकर धरती लोक का हाल हकीकत देख कर आते हैं। चलिए महादेव, नारायण नारायण।
शिवजी अपने परिवार को लेकर धरती पर आ गए और सभी ने गरीब भिखारी का रूप ले लिया।
बिरजू मेरा बहुत बड़ा भक्त है, मैं उसका परीक्षा लूँगा। तुम सब मेरे पीछे पीछे आओ।
वो सब चलने लगे। उधर बिरजू होली मना रहा था। रंगीन गुलालों से उसका आँगन भर गया था। साथ में खाना पीना चल रहा था और मंदिर में शिवजी की पूजा भी चल रही थी। तभी शिवजी भिखारी के रूप में परिवार लेकर मंदिर के बाहर आए।
भगवान के नाम पे भीख दे दो मालिक, दो दिन से कुछ नहीं खाया है, पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। तो मैं क्या करूँ? मैंने मना किया था क्या खाने को? ऐसे क्यों बोल रहे हो मालिक? मैं गरीब भिखारी हूँ, मुझे कुछ दोगे तो भगवान तुम्हें वापस दे देंगे।
ए भिखारी का औलाद, जा भाग यहाँ से, मैं कुछ नहीं दे सकता, मुझे गरीबों से सख्त नफरत है, भाग यहाँ से।
शिवजी वहाँ से चले गए और उसके बाद उन्होंने मनोज और राधा को भीख मांगते हुए देखा।
चलो सब लोग, अमीर के घर पे तो हमें कुछ नहीं मिला, चलो उस गरीब के पास देखते हैं।
मनोज अपनी पत्नी की डेड बॉडी लेकर भीख मांग रहा था।
कुछ पैसे दे दो साहब, मेरी पत्नी का अंतिम संस्कार करना है।
दो ना साहब, पैसे दो ना। तभी वहाँ शिवजी भिखारी के रूप में परिवार के साथ आए और
खाने को कुछ है क्या बेटा? बहुत भूख लगी है, मेरा परिवार भूखा है।
नहीं साहब, हम खुद भूखे हैं, भीख मांग रहे हैं, पत्नी का अंतिम संस्कार करना है।
अच्छा, लेकिन कुछ तो भीख में दे दो बेटा, हम भूखे हैं बेटा, होली के दिन कौन भूखा रहता है।
ये सुनकर मनोज को दया आई। उसने कहा,
सुबह से भीख मांगकर पांच रुपए ही मिले हैं, ये ले लीजिए।
मनोज ने अपने पत्नी के अंतिम संस्कार का पैसा भिखारी के हाथ में दे दिया और तभी सब लोग असली रूप में आ गए।
मनोज, तुम्हारे पास केवल पांच रुपए थे, वो भी अपनी पत्नी के अंतिम संस्कार के पैसे, लेकिन तुमने वो भी मुझे दे दिया। मैं तुमसे प्रसन्न हूं, मैं तुम्हें सब कुछ लौटा देना चाहता हूं।
ये बोलकर शिवजी ने अपनी जादुई शक्ति का प्रयोग करके शीतल को फिर से जीवित कर दिया। उन्हें बहुत सारी धन दौलत दी ताकि उन्हें कभी किसी चीज की कोई कमी ना हो। उधर बिरजू का घर टूट गया, घर धन दौलत सब कुछ मिट्टी में मिल गया और घर के नीचे दबकर उसका देहांत हो गया। और दूसरी ओर इस साल पहली बार राधा गुलाल से होली मनाने लगी। अपने माता-पिता के चरणों में गुलाल लगाकर उसने होली मनाई और वो लोग खुशी-खुशी रहने लगे। सपना भगवान शंकर की बहुत बड़ी भक्त है। वो स्कूल में पढ़ती है। स्कूल की पढ़ाई के बाद अपने गांव में शिवजी के मंदिर में जाकर शिवजी की पूजा करती है। हे भोलेनाथ, हे प्रभु, मुझे शक्ति दीजिए ताकि मैं अपनी माँ को ठीक कर सकूं। सपना की माँ सावित्री की तबीयत बहुत खराब है। सावित्री ने ही सपना को शिवजी का भक्त बनाया था, लेकिन कुछ दिनों से वो बिस्तर से उठ नहीं पाती है। अपनी माँ के अलावा इस दुनिया में सपना का और कोई नहीं है। घर में बचे कुछ पैसे थे, उसकी मदद से सपना अपनी माँ को लेकर बहुत सारे डॉक्टर के पास गई, लेकिन सभी ने एक ही बात कही,
ये बीमारी कुछ समझ में नहीं आ रही है मुझे, लेकिन बीमारी भयानक है। अब तो तुम्हारी माँ भगवान भरोसे है।
भगवान भरोसे सुनकर सपना डर गई थी। उसने सोचा था कि वो अपनी माँ को बचा नहीं पाएगी, लेकिन उसके बाद उसने सोचा कि भगवान पर भरोसा रखना जरूरी है। एकमात्र भगवान ही उसकी माँ को बचा सकते हैं। लेकिन दूसरी ओर सपना पढ़ाई लिखाई में भी अच्छी है। वो कभी स्कूल से छुट्टी नहीं लेती है, लेकिन स्कूल में बच्चे उसका मजाक उड़ाते हैं।
ए सपना, आज टिफिन में क्या लाई है?
सूखे चावल और मिर्ची।
<laughs> ये कोई खाना हुआ? हम कितना कुछ लाते हैं। तेरी माँ तेरे लिए खाना नहीं बनाती है क्या? <laughs>
हर रोज तू एक ही कपड़ा पहनकर स्कूल आती है, तेरे पास और कपड़े नहीं है क्या? <laughs>
सपना को बुरा लगता है, लेकिन वो कर भी क्या सकती है? उसकी माँ बीमार है। हर सुबह सपना दो तीन घरों में काम करती है, तब जाकर दो वक्त का खाना मिलता है उसे। एक दिन सपना रात को अपनी माँ को दवाई खिला रही थी। माँ, ये लो, दवाई खा लो। दवाई? दवाई खाकर क्या होगा? मैं कभी ठीक नहीं होने वाली हूँ। किसने कहा माँ, भगवान शंकर है ना, वो तुम्हें ठीक करेंगे। लेकिन कैसे? मेरे लिए तू भी परेशान है। मैं मर जाऊँगी तो सबके लिए अच्छा होगा। ये सब क्या बोल रही हो माँ? तुम बस दवाई खा लो। सावन का महीना आने वाला है, मैं शिव जी के व्रत रखूँगी, उसके बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा। जय भोलेनाथ। जय भोलेनाथ। भोलेनाथ पर माँ बेटी दोनों की आस्था थी। ऐसे ही देखते देखते सावन का महीना आ गया। बहुत तेज बारिश शुरू हो गई। खाना खाकर सपना रात को सो गई और उसके सपने में स्वयं शिवजी आए।
सपना, मैं तेरी भक्ति से प्रसन्न हूँ। मैं तेरी माँ को बीमारी से मुक्त कर सकता हूँ, लेकिन तुझे इस कांवड़ यात्रा में कांवड़ लेकर नदी से पानी लाना होगा और उससे मुझे नहलाना होगा। तथास्तु।
ये बोलकर शिवजी अदृश्य हो गए। सपना की नींद टूट गई। अरे ये क्या, भगवान खुद मेरे सपने में आए, उन्होंने मुझे आदेश दिया। सपना ने सब कुछ अपनी माँ को बताया। सावित्री ने कहा, भगवान का आदेश है तो मानना ही होगा, लेकिन तू इतनी सी बच्ची है, कावड़ लेकर इतनी दूर कैसे जाएगी? जाना पड़ेगा माँ, जाना ही पड़ेगा। लेकिन हमारे पास तो घड़ा भी नहीं है, खरीदने के पैसे भी नहीं है। कोई बात नहीं माँ, मैं अपने हाथों से बना लूँगी, मैं स्कूल से लौट के बना लूँगी। सपना स्कूल चली गई। अगले हफ़्ते सब लोग कांवड़ यात्रा में जाने वाले थे। सपना को तैयारी करनी थी, लेकिन उसी दिन टीचर ने कहा, बच्चों, अगले हफ़्ते तुम लोगों का टेस्ट है, सब लोग अच्छे से पढ़कर आना हम्म? सपना मुश्किल में पड़ गई। उसने टीचर से कहा, लेकिन मैडम, मुझे अगले हफ़्ते कावड़ यात्रा में जाना है, टेस्ट कुछ दिन बाद नहीं हो सकता है क्या? ये सुनकर सब बच्चे हंसने लगे।
<laughs> तेरे कांवड़ यात्रा के लिए स्कूल का टेस्ट रुक जाएगा क्या? हाँ?
कौन करता है ये सब कांवड़ यात्रा? हाँ? <laughs>
सब लोग हंसने लगे। टीचर ने कहा, सब लोग चुप हो जाओ, किसी की धार्मिक आस्था को लेकर हंसना अच्छी बात नहीं है। सुनो सपना, ये स्कूल का डिसीज़न है, ये बदल नहीं सकता। तुम्हें किसी भी तरह मैनेज करना होगा। सपना दुखी होकर घर लौटी। ये देखकर उसकी माँ ने पूछा, क्या हुआ बेटी, दुखी क्यों है? सपना ने सब कुछ बताया। सावित्री ने कहा, किसी भी काम में बाधाएँ तो आती ही हैं बेटी, लेकिन उसके लिए दुखी मत हो। भगवान तेरी परीक्षा ले रहे हैं, बस उसका सामना कर।
ये सुनकर सपना को साहस मिला। उसने मिट्टी इकट्ठा की और घड़ा बनाने में लग गई। दो दिन में उसके दोनों घड़े बनकर तैयार हो गए। स्कूल की परीक्षा शुरू हुई। सपना परीक्षा देने लगी। उसने अपने ही मन में प्लान बना लिया। आखिरी परीक्षा के दिन मैं स्कूल से ही नदी की ओर निकल जाऊँगी। और वो दिन आ गया। सपना कावड़ लेकर स्कूल आई। ये देखकर बच्चे उसका मज़ाक उड़ाने लगे।
मैंने बहुत जोकर देखा है, लेकिन सपना उनमें सबसे बड़ी है। <laughs> भला कावड़ लेकर कोई स्कूल आता है क्या?
आज सपना चुप नहीं रही। उसने मुँह तोड़ जवाब दिया। उस दिन टीचर ने क्या कहा था? याद नहीं है क्या? किसी की धार्मिक आस्था पर हंसना अच्छी बात नहीं है। मत हंसो, नहीं तो शिवजी बहुत गुस्सा हो जाएँगे और उनके गुस्से के बारे में पता है ना? ये सुनकर सब लोग चुप हो गए। सपना के अंदर एक अजीब सी शक्ति आ गई। उसने सभी को शांत कर दिया। परीक्षा के बाद वो नदी की ओर निकल गई। कंधे पर कावड़ और पॉकेट में चंद रुपए लेकर वो चलने लगी। बाकी जो लोग कावड़ यात्रा में जा रहे थे, वो भी सपना को देखकर आपस में हंसने लगे।
अरे, इतनी सी बच्ची कांवड़ में जा रही है। देखो देखो। अरे बच्ची, घर जाके पढ़ाई कर। ये सब तेरे बस की बात नहीं है हाँ।
क्यों? शिव जी ने मुझे आदेश दिया है, मुझे जाना ही होगा। लगातार दो दिन चलने के बाद सपना नदी के पास पहुँच गई और घड़े में पानी भरकर वापस आने लगी। उसे बहुत भूख लग गई, लेकिन उसके पॉकेट में पैसे ही नहीं थे। वो एक खाने की दुकान के सामने गई और कहा, साहब, मेरे पास पैसे नहीं है, लेकिन बहुत भूख लगी है, कुछ खाने को दीजिए ना साहब। दो तीन दुकानदारों ने उसे भगा दिया, लेकिन उसके बाद एक दुकानदार ने उसे एक सूखी रोटी दे दी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद साहब, भगवान आपका भला करे। सपना वो रोटी खाने जा ही रही थी कि तभी एक भिखारी उसके सामने आया।
ए बेटी, रोटी खा रही है, देना, मुझे आधी रोटी देना, मुझे भी भूख लगी है।
भूख का दर्द मैं समझती हूँ, ये लीजिए, आधी रोटी आप भी खाइए। भिखारी को आधी रोटी देकर सपना बाकी की आधी रोटी खाने ही वाली थी कि तभी उसने देखा एक कुत्ता उसके सामने खड़ा है। उसने कुत्ते को भी रोटी दे दिया। इस तरह बिल्ली पंछी सभी को रोटी देने के बाद रोटी का बस एक टुकड़ा उसके पास बचा। इतनी सी रोटी खाकर क्या ही होगा, फिर भी खा ही लेती हूँ। वो हिस्सा खाने के बाद अचानक से सपना के पूरे शरीर में शक्ति आ गई। वो कावड़ लेकर जैसे दौड़ने लगी। जो लोग सपना का मज़ाक उड़ा रहे थे, वो लोग बस देखते ही रह गए।
अरे लड़की, इतनी तेज कैसे दौड़ रही है? हमसे तो और चला ही नहीं जा रहा है।
भगवान शंकर खुद भिखारी और बाकी जानवरों के रूप में सपना की परीक्षा ले रहे थे। इसीलिए खुश होकर उन्होंने सपना को शक्ति दे दी।
सपना दौड़ते हुए गाँव के मंदिर में आई और शिवलिंग पर पानी चढ़ा दिया। जय शिव शंकर, जय भोलेनाथ। और तभी उसके सामने स्वयं शिवजी प्रकट हुए।
सपना, तुम मेरी हर एक परीक्षा में सफल हुई हो। मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ। बाकी सब तो स्वार्थी है, एकमात्र तुम दूसरों के बारे में सोचती हो। मैं तुम्हारी माँ को ठीक कर देता हूँ और साथ साथ तुम्हें बहुत सारे धन दौलत भी देता हूँ। तथास्तु।
जिस बीमारी को डॉक्टर ठीक नहीं कर पाए, भगवान शंकर ने एक चुटकी में उसे ठीक कर दिया। सपना के पास बहुत सारी धन दौलत भी आ गई। उसके बाद से उन लोगों को कभी किसी चीज़ की कोई कमी नहीं हुई और सपना अपनी माँ के साथ खुशी खुशी जीने लगी।